तो चलिए बात कर लेते हैं राशी नंबर 6 कन्या यानि की वर्गो की वर्गो कन्या राशी वर्गो आज आपका दिन उत्तम रहने दारा है दस्वाँ चंद्रमा और पुनवरसु नक्षत्र हलाकि बाधक का प्रस्पति का नक्षत्र है तो इसराशी के जो स्टूडेंट्स हैं आज कम महनत करने से भी उनको सफलता हासिर होगी तस्वाँ चंद्रमा विद्ध्य हमिल लाभान में ज़रूर रखता है आज कोई अच्छी खबर भी आपको मिल सकती है कुछ मामलों में आपका मन आपको सही दिशा दिखाएगा आपके कामों की तारीफ भी हो सकती है आज कर्म का चंद्रमा है जीवन साती से आज आपको सही भी मिलेगा जो चीज अब तक आप से दूर थी जो आपके अप्रोच से पही थी वो जल्दी ही आपके हाथ आ सकती है कारण क्या? दिखी चंद्रमा आपके लाभ भाव का स्वामी हो करके आपके दस्में भाव में बैठा है इसलिए लाभ तो देगा ही देगा और उसके लिए लाभ को और ज़्यादा बहतर बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए? गणपती को हरावस्तर चढ़ा दीजे इससे क्या होगा? आपका दिन जो है वो शुब रहेगा और कर्म शेतर प्रभावी हो जाएगा बात करते हैं आपकी मानसिक्षमताओं की आपकी उची बौधिक्षमताओं आपको कमीओं से लड़ने में सहिता करेंगी समय कैसा भी हो लेकिन आपकी mental capabilities इस कमी को पूरा कर देंगी सिरफ positive विचारों के जरिए इन समस्याओं से निजात पाई जा सकती है आपको समझना है तो कोई भी negativity आपके जीवन में है उसको positivity में तपदील किया सकता है को बहतरी नया विचार आपको आर्थिक तौर पर फायदा दिलाएगा को यह कैसा आइडिया आपके मन में आएगा जो आपके लिए positivity जनरेट करेगा और आप उस आइडिया के साहरे अपने office में अपने colleagues पर अपने bosses पर चा जाएंगे पेरिंट्स की तवियत में सुधार होगा और वो अपना प्यार आपके उपर बरसाएंगे और प्यार से भी ज़्यादा आशिरवाद भरा हाथ आपके उपर रखेंगे जिससे बहुत सारे बुरे सिता समय स्वह हो जाता है क्योंकि माता-पिता का आशिरवाद आपके जीवन में is the biggest bliss किसी की प्यार में काम्याबी मिलने की कल्पना को सच करने में आप मदद भी करेंगे चाहिए आपको दूस्ती से ही लेकिन उस सफलता का हिस्सा आप भी वन जाएंगे करेंगे नई परियोज जिनाओं और खर्चों को हाल फिलाल हो सके तो थोड़ा सा टाल दीजिए सड़क पर बे काबू गाड़ी ना चलाएं अन्यथा कुछ गड़बड हो सकती है और विजा खत्रा मूल लेने से आपको बचना चाहिए व्यभाई के जीवन में सब कुछ अच्छा मैसूस होगा सम जीवन साती को थोड़ा खुश रखिए चलिए बात करते हैं आज के शुभा शुभ की आपके लिए क्या रहेगा आज के लिए आपका शुभंक रहेगा आठ शुभरंग रहेगा काला शुभ दिशा रहेगी पस चिम और शुभ समय रहेगा सुभ है नौ बजे से सुभ है स दस बजे तक का और उपाय के तोर पर क्या करें आप पंच मुकी हनुमान जी पर चड़ी मौली अपने कलाई पर बांधें इससे कर्म शेत्र बहतर हो जाएगा